Hello friends, good evening, नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे से होंगे और आपकी ट्रेड जर्नी बड़ी अच्छे से चल रही होगी। कल हमने जो Stock डिस्कस किए थे, आज देखो मार्केट कैसी रही थी। मार्केट मार्केट डाउन गई, थोड़ी अप आई, फिर डाउन गई, तो टोटल जिग जैग में मूवमेंट हुआ मार्केट में आज। और बहुत से लोगों ने दोनों तरफ, जो लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी ट्रेड करते, दोनों तरफ में स्टॉप लॉस भी हिट हुए होंगे लोगों के। हमने क्या किया था, हम देखो, मैं हमेशा आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं और कोशिश करता हूं बताने के लिए कि Swing trading करते रहेंगे दोस्तों तो Swing trading में हमको अच्छा पैसा मिल सकता है, रेगुलर अर्निंग हो सकती है और मुसीबत के समय में जहाँ पे एकदम से कुछ करेक्शन आए तो हम Stock को होल्ड कर सकते हैं क्योंकि हमारी पोजीशन कैश में है। और हमने क्या कर रखा है, डाइवर्सिफाई कर रखा है अपने पोर्टफोलियो की, हम किसी भी Stock को फाइव परसेंट से सेवन परसेंट से ज़्यादा वेटेज नहीं देंगे। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट रूल है Swing trading के लिए। और साथ साथ हम कुछ ऐसे stocks रखते हैं जो पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं रेगुलर बेसिस पे, मंथ ऑन मंथ बेसिस पे, उनको हम Stock एसआईपी बोलते हैं। जैसे विप्रो एक ऐसा Stock है, ई एक्स आई है, आई ई एक्स ऐसा Stock है, हम टी सी एस भी ऐसे यूज कर रहे हैं, जेंसार टेक्नोलॉजी भी ऐसे स्टार्ट कर दिया है। तो ये Stock ऐसे हैं जो डाउन अप गए थे, वापस डाउन आए हैं और एक साइडवेज और एक्यूमुलेशन, साइडवेज देखो एक्यूमुलेशन फेज में चल रहे हैं। स्टेज वन, मैंने एक इमेज भी आप लोगों के साथ Share की होगी, टेलीग्राम का जो चैनल है वहाँ पे आप देखना, स्टेज चार स्टेज उसमें दिखाई गई है कि कौन सी स्टेज में क्या डिसीजन लेना चाहिए आपको। तो अभी स्टेज वन चल रही है, यहाँ पे हमको एक्यूमुलेट करना चाहिए stocks को, इकट्ठे करो सर, मंथली बेसिस पे कर सकते हो। तो आज मार्केट बहुत ही मुश्किल था और इस मुश्किल मार्केट में भी मैं आपके लिए तीन से चार Stock ऐसे लेके आया हूँ जो आप अपने पोर्टफोलियो में हो सकता है आपके पास पहले से हो, क्योंकि stocks तो उतने ही हैं मार्केट में, एकदम से तो पैदा नहीं होंगे, नए Stock नहीं आएंगे, बट हाँ Stock अच्छे लेवल पे, अच्छे सिचुएशन पे लग रहे हैं, अच्छे चार्ट पैटर्न पे लग रहे हैं, तो डिस्कस करते हैं दोस्तों, चलिए। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना दोस्तों, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं अपनी तरफ से एफर्ट करता हूं कि आपको अच्छे stocks आइडिया डिस्कस करूं। पहला Stock है कोटक महिंद्रा बैंक। कोटक महिंद्रा बैंक हम सबने सुना है, कोटक महिंद्रा बैंक। अब देखो कोटक महिंद्रा बैंक में देखो पहला रीजन, ये आज की कैंडल का क्या हुआ है, बुलिश एनगल्फ। सॉरी मैंने बोल दिया, मैं आपसे पूछना चाहता था कि ये क्या, कौन सा पैटर्न है ये, तो ये एक बुलिश एनगल्फ पैटर्न है। तो आज की डे कैंडल ने लास्ट डे की कैंडल को कंप्लीटली ईट आउट किया है, तो एक अच्छा साइन है यहाँ पे, ट्रेंड रिवर्सल का साइन भी हो सकता है ये। और दूसरा, अब ये वाली कैंडल आप देख रहे हैं, रेड कैंडल, रेड कैंडल की आरएसआई देखेंगे और यहाँ की लो आरएसआई देखेंगे तो आरएसआई में कुछ डिफरेंस नज़र आ रहा है सर।
ये आरएसआई हायर लो बना रही है। आरएसआई में, आरएसआई के भी मैंने इमेजेस Share किए हैं कि कंटिन्यूएशन पैटर्न क्या होता है आरएसआई का और हिडन पैटर्न होते हैं। तो ये कंटिन्यूएशन पैटर्न है, आरएसआई Stock नीचे जा रहा है, आरएसआई ऊपर जा रही है, तो ये यहाँ से ट्रेंड का रिवर्सल हो सकता है। देखो हमेशा ट्रेंड के साथ ट्रेड करना बहुत ज़रूरी होता है। ट्रेंड के अगेंस्ट ट्रेड करेंगे ना तो उसमें उतने पॉइंट नहीं निकलेंगे और लॉस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। ये जो निफ्टी बैंक निफ्टी के जो ट्रेड करते हैं ना दोस्त, वो उस ट्रेंड को भूल जाते हैं कई बार और कुछ गलत ट्रेड ले लेते हैं और उसमें स्टॉप लॉस भी हिट होता है और लॉस भी होता है। अभी हमको क्या करना है, हमको सेफ साइड में रख के चलना है। स्टॉप लॉस क्या रखेंगे, sixteen hundred ninety rupees, sixteen hundred eighty nine, ये हम स्टॉप लॉस रखने वाले हैं। Stock अभी 1725 पे ट्रेड कर रहा है। हमको क्या चाहिए, Swing trading करनी है। Swing trade करने के लिए हमको चाहिए कि वैसे तो ब्रेकआउट आएगा ये वाला लेवल, ये वाले लेवल से ऊपर जाएगा तो काफ़ी अच्छे अप मूव अपने को दिखा सकता है, यहाँ तक भी आ सकते हैं अप मूव 1965 तक के। बट अभी हम क्या कर रहे हैं, Short Term व्यू से डिस्कस कर रहे हैं। Short Term में अपने को पहले क्या चाहिए, पहले चाहिए ये वाली कैंडल 1745, ओके जी। फिर ये वाली कैंडल का टॉप चाहिए 1770 और फिर इस वाली कैंडल का टॉप चाहिए 1719। इन तीन छोटे छोटे टारगेट के लिए आप कोटक महिंद्रा बैंक में निवेश कर सकते हो दोस्तों। बट स्टॉप लॉस के साथ निवेश करना, स्टॉप लॉस अगर आपने कैच नहीं किया तो प्लीज़ उसको वापस से स्क्रॉल बैक कीजिए और स्टॉप लॉस को नोट कीजिए, नोट कीजिए वन सिक्स एट नाइन, सोलह सौ नवासी रुपये, sixteen hundred eighty nine rupees is our stop loss. बिना स्टॉप लॉस के प्लीज़ ट्रेड ना करें दोस्तों। नेक्स्ट होगा दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा। अब देखो बैंक ऑफ बड़ौदा में ये वाला पैटर्न है, इसको क्या बोलते हो आप लोग, आप लोग इसको क्या बोलते हो जी, प्लीज़ एक बार बताइए, इन दो लास्ट की दो कैंडल को क्या बोलते हैं आप। बैंक ऑफ बड़ौदा का एक बार मैं आपको टू आवरली कैंडल भी दिखा रहा हूँ। टू आवरली कैंडल में आप देखेंगे कि यहाँ पे ना Stock एक्यूमुलेट हो रहा था, आरएसआई ऊपर जा रही है, Stock सेम लेवल पे है, आरएसआई ने हायर लो बनाया है, तो एक और दूसरा देखो इंपॉर्टेंट क्या चीज़ बनी है हमारे लिए, क्या हुआ अच्छा कि ये नाइन ई एम ए के ऊपर ट्रेड कर रहा है टू आवरली कैंडल में, क्लोजिंग भी इसके ऊपर है, तो वापस से डे कैंडल में चलते हैं। Stock अभी ट्रेड कर रहा है 159 पे। Short Term व्यू में क्या करना है हमको, 159 से हमको 164, 165 चाहिए।
इसको कर देते हैं जी वापस से ब्लू कैंडल में, क्योंकि टारगेट तो ब्लू ही हो तो अच्छे लगते हैं। स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस को हमको रेड करना चाहिए कि ये हमको पता लगना चाहिए कि 153 का स्टॉप लॉस है। अगर यहाँ से नीचे जाता तो छोटे से स्टॉप लॉस के साथ उसको एक्सेप्ट कीजिए, हाथ जोड़कर नमन कीजिए उसको और बात मान लीजिए इसकी कि ये क्या कहना चाहता है। स्टॉप लॉस हिट हुआ जी, निकल जाएंगे हम, ओके। बट जैसे ही ट्रेड ऊपर जाता है, Stock ऊपर जाता है, स्टॉप लॉस को भी ऊपर लेके जाएंगे हम। अगर ऊपर लेके जाएंगे तभी प्रॉफिट बड़ा होगा आपका। 164, 171, 180 इन टारगेट के लिए आप Swing trade करके छोटे समय के लिए आप इसमें ट्रेड कर सकते हैं। हो सकता है कि कल आपको Intraday ट्रेड भी ये stocks चारों के चारों stocks Intraday ट्रेड भी दे दें। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट Stock की तरफ, बायोकॉन लिमिटेड। बायोकॉन लिमिटेड आप देख सकते हो Stock क्या कर रहा है जी, इसको थोड़ा सा एनलार्ज कर रहा हूँ आपको थोड़ा दिखाने के लिए। ये देखिए Stock ने क्या किया है, लोअर लो बनाए हैं, ये लो, ये लो, लोअर लो बनाया जी। अब सेम टाइम में क्या हुआ है, सेम टाइम में Stock ने आरएसआई ने क्या किया है, ये इंडिकेशन दी है आरएसआई ने कि यहाँ से Stock ऊपर जा सकता है। तो क्या हमको इसकी बात माननी चाहिए? पिछले दिन में कुछ बुलिश एनगल्फ हुआ, अब उसका कंफर्मेशन आया। कंफर्मेशन के बाद आप चेक कीजिए पहले क्या फोर आवरली कैंडल में कुछ अच्छा लग रहा है, फोर आवरली कैंडल में क्या दिखा, कुछ आई चीज समझ में? ये देखो बुल, बुल्स और बियर्स की फाइट क्या हुई यहाँ पे, बियर्स इसको नीचे, नीचे लेके जा रहे थे बट बुल्स इसको ऊपर लेके गए, डोजी कैंडल बनी और नेक्स्ट फोर आवर में बुल्स ने पूरी बाजी मार ली है। टू आवरली में क्या हो रहा है, टू आवरली में बिल्कुल सेम बुल्स हावी हैं। तो हमको क्या चाहिए, हमको तो बाय साइड में ही जाना है दोस्तों। 229 पे ट्रेड कर रहा है Stock, 234 पहला टारगेट। स्टॉप लॉस, हाँ स्टॉप लॉस मत भूलना दोस्तों, स्टॉप लॉस 217 का है, दो सौ सत्रह रुपये, two one seven is our stop loss. 234 first target है, फिर 242, 243 सेकंड टारगेट है, फिर ये वाली हडल क्रॉस करता है Stock तो 250 भी अपने को देखने को मिल सकती है, देन 265। इन टारगेट के लिए आप बायोकॉन में इन्वेस्टेड रह सकते हो। अभी Stock अच्छा लग रहा है, चार्ट पैटर्न अच्छा लग रहा है, तो चार्ट पैटर्न पे और आरएसआई के रिवर्सल पे, बुलिश डाइवर्जेंस पे हम इसकी तरफ जा सकते हैं, इसके साथ जा सकते हैं। नेक्स्ट होगा दोस्तों आईसीआईसीआई प्रू लाइफ। बजट वाले दिन बहुत ही भयंकर रूप से गिरा, अब उसके बाद उठ, उसके बाद एक पुल बैक आया बट नाइन ई एम ए के ऊपर ज़्यादा देर टिक नहीं पाया, वापस नीचे जा रहा है। तो लो बिल्कुल ऑलमोस्ट सेम बनाए हैं, लो ऑलमोस्ट सेम बनाए हैं, बट आरएसआई क्या कह रही है कि हायर लो बनाया जिसने आरएसआई में। अब यहाँ पे कोई पैटर्न आपको नजर आ रहा है? तो जो भी मेरे मित्र, जो भी मैडम, जो भी सर वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। आपके कमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके कमेंट से पता लगना चाहिए। हम मेरा देखो, मैं खुश हो जाऊंगा उस दिन जिस दिन मुझे 100 कमेंट आपके, आप लोगों की तरफ से मिलेंगे कि हाँ कोई आदमी, कोई मित्र, कोई मैडम समय देकर वीडियो को देख रहे हैं और उनको उनके समय की राइट वैल्यू मिल रही है। कुछ अच्छे Stock हम डिस्कस कर रहे हैं जो Swing trading में या पोजिशनली उनको पैसा बना के दे सकते हैं। Stock name is ICICI Pru Life, 405 पे ट्रेड कर रहा है। मुझे लगता है कि ये डबल बॉटम बना चुका है और एक डब्लू फॉर्मेशन चल रही है। आपको क्या लगता है? तो प्लीज़ इसका जवाब कमेंट करके ज़रूर दीजिए। और ये चारों Stock आपको अच्छे लगे हैं तो दोस्तों के साथ ज़रूर Share करना। दोस्तों, आपके जो भी दोस्त ट्रेडिंग करते हैं, जिनको बिलीव है कि Stock Market में पैसा बनता है, देखो बहुत से लोग बिलीव नहीं करते हैं, यहाँ तक जाएगा, उसके बाद क्या ये Stock ये टच करेगा, क्या ये टच करेगा, क्या ये टच करेगा, और उसके बाद क्या ऊपर जाएगा? तो ये हमको समय बताएगा दोस्तों। बट अभी फिलहाल सिचुएशन कैसी लग रही है? लग रही है कि ये हो सकता है, ये हो सकता है, तो हम इसके साथ जाएंगे। Stock 405 पे ट्रेड कर रहा है, हम 389 के स्टॉप लॉस के साथ इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और stop loss reasonable stop loss होना चाहिए, लोकेशन स्टॉप लॉस ऐसी जगह पे होना चाहिए जहां पे स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस कम और प्रॉफिट होने के चांसेस ज़्यादा रहें। तो हमको डेली क्लोजिंग बेसिस पे अगर Stock 389 के नीचे जाता है तो हमको निकलना चाहिए। एल्स 405 पे ट्रेड कर रहा है, पहला टारगेट है ये 423, 424 ये चाहिए, फिर 440 और फिर 440, फिर 455 इन टारगेट के लिए। और थोड़ा पेशेंस रखेंगे तो 480 प्लस के लिए भी आप इसमें वेट कर सकते हो दोस्तों। समय लगेगा पर पैसा बनेगा। Swing trading बहुत ही अच्छी चीज़ है, इसी से देश आगे बढ़ने वाला है। इंट्राडे ट्रेडर्स छोटा पैसा बनाता है, स्विंग ट्रेडर और पोजिशनल ट्रेडर बड़ा पैसा बनाते हैं। तो patience is the key. Stock market में सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे बड़ी चीज़ क्या है? पेशेंस। आपका बिहेवियर, आपका बिहेवियर कैसा है वो आपके प्रॉफिट को शो करता है। छोटा बड़ा वो सब बिहेवियर पे डिपेंड करता है। दो सेम लोग सेम ट्रेड में एंट्री करेंगे और सेम ट्रेड में एग्जिट करने के लिए बोलो, दोनों का सेम नहीं मिलेगा। हाँ, सेम तब हो सकता हो जो साथ बैठे हैं, अगर दूसरे कमरे में बैठा दो उनको, बोलो कि ये यहाँ तक जाएगा, पैसा बन सकता है, फिर भी वो अलग-अलग रेट पे बाय करेंगे और अलग-अलग रेट पे सेल करेंगे। यही बिहेवियर है, ह्यूमन बिहेवियर है, इसी की वजह से लोगों का पैसा ऊपर और नीचे जाता है। थैंक यू फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ स्टॉक्स आइडियाज़ आपको अच्छे लगेंगे। ये अपना चैनल है दोस्तों टेलीग्राम पे Money Mantra विद दीपक रोहिला, आपके साथ डे टाइम में अच्छे चार्ट Share करता हूँ, कम Share करता हूँ पर अच्छे Share करता हूँ। हमने आज भी कुछ चार्ट डिस्कस किए थे, Share किए थे, एक डिक्सन का भी चार्ट Share किया था, कृष्णा का भी चार्ट Share किया था। इस Stock ने साढ़े तीन चार परसेंट के रिटर्न आपको डे टाइम में एक दिन के अंदर बना के दिए, क्योंकि चार्ट पैटर्न अच्छा था इसलिए बने रिटर्न्स। चार्ट पे अच्छा अप मूव ब्रेकआउट आ रहा था, यहाँ पे लग रहा था। तो अगर आपको चीज़ें अच्छी लग रही हैं तो दोस्तों के साथ Share करना मत भूलना फ्रेंड्स। थैंक यू फ्रेंड्स. हमारा टारगेट है हम कब अपना जो यूट्यूब चैनल है यहाँ पे टेन थाउजेंड देखेंगे दोस्तों। तो it's all up to you guys. Thank you friends, have a wonderful time. जय हिंद, जय भारत। हम फिर मिलेंगे दोस्तों।